गंगोत्री यात्रा का एक मुख्य पड़ाव है उत्तरकाशी। अब तो इसने भी धीरे धीरे एक बड़े शहर का रूप लेना शुरू कर दिया है। पहले जब तेज़ गति के वाहन नहीं थे, तब यह गंगोत्री जाने वाले यात्रियों का मुख्य पड़ाव हुआ करता था। उन दिनों गंगोत्री यात्रा पर निकले लोग यहाँ दो चार दिन तक रुककर विश्राम करते थे और उसके बाद ही आगे की ओर बढ़ते थे। अब यहाँ तीर्थयात्रियों से अधिक पहाड़ों के शौकीन पर्यटक ही आकर ठहरने लगे हैं। उत्तरकाशी एक पवित्र जगह है। यहाँ भागीरथी की पवित्र धारा तो बहती ही है, इसके अतिरिक्त यह प्राचीन समय से ही अनेक योगियों और तांत्रिकों की भी साधना स्थली रही है। यहाँ के विष्णु स्वामी और प्रेमानंद गिरी नामक दो नागा योगियों ने तो हाल ही में खूब ख्याति प्राप्त की थी। इसी उत्तरकाशी में मुझे जर्मनी माई नामक एक वृद्ध अंग्रेज़ योगिनी से मिलने का अवसर मिला था। जर्मनी माई सिद्ध साधिका हैं। जर्मनी माई पिछले साठ सालों से भी अधिक समय से भारत में रहकर योग साधना करती आ रही हैं। अपनी साधना के प्रारंभिक चालीस साल उन्होंने ऋषिकेश में लक्ष्मण झूला के पास स्थित एक गुफा में व्यतीत किए थे। इस गुफा को अब गणेश गुफा के नाम से जाना जाता है। आजकल इस गुफा में बिरजानंद नाम के एक अन्य संत रहते हैं। इसी गणेश गुफा में जर्मनी माई को आत्म साक्षात्कार का प्रथम अनुभव प्राप्त हुआ था। ऋषिकेश में ही उन्हें अपने गुरु से योग की एक विशेष विद्या सीखने का सौभाग्य प्राप्त हुआ था। इस योग विद्या के माध्यम से ही उन्होंने ऋषिकेश स्थित इस निर्जन गुफा में लगातार चालीस साल तक साधना करके आत्म साक्षात्कार किया था। योग साधना और आत्म साक्षात्कार से जर्मनी माई ने वह दिव्यता प्राप्त कर ली थी कि उनके दर्शन मात्र से ही लोगों के कष्ट मिटने लगे थे। ऐसा भी कहा जाता है कि उनके पास ऋषिकेश स्थित इसी गणेश गुफा में अनेक महापुरुष आकाश मार्ग से मिलने आते रहते थे। जब आम लोगों को उनकी अलौकिकता का पता चला और वह अपने कष्टों को लेकर उनकी गुफा में पहुंचने लगे तो उससे उनकी साधना में व्यवधान उत्पन्न होना शुरू हो गया। इसके बाद उन्होंने गुरु आज्ञा से ऋषिकेश की उस गुफा का परित्याग कर दिया और वहाँ से उत्तरकाशी चली गईं। उत्तरकाशी में आकर उन्होंने तप्पू घाट के पास स्थित एक कुटी को अपनी नई साधना स्थली बनाया। पिछले लगभग बीस सालों से वह इसी कुटिया में रहकर अपनी साधना में निमग्न है। उनके साथ एक पहाड़ी कुत्ता अवश्य रहता है।
जर्मनी माई उन्नीस सौ अट्ठावन के दौरान 26 साल की उम्र में पहली बार भारत घूमने आई थीं। भारत भ्रमण के दौरान जब वे ऋषिकेश स्थित एक आश्रम में ठहरी हुई थीं, तब उनकी मुलाकात एक वृद्ध आयु के संन्यासी से हुई। उस संन्यासी से मिलकर वह बहुत प्रभावित हुई, किंतु कुछ दिनों के बाद ही वीज़ा की अवधि समाप्त हो जाने के कारण उन्हें वापस अपने देश लौटना पड़ा। अपने घर लौटकर भी उनका मन शांत नहीं हुआ। अंततः दो साल बाद 1960 में वह पुनः भारत चली आई और गुरु की खोज में लग गई। गुरु से उनका साक्षात्कार पूरे दो साल के बाद ठीक उसी गंगा किनारे स्थित आश्रम में उसी जगह और उसी संन्यासी के रूप में हुआ जिससे वह अपनी प्रथम यात्रा के दौरान मिल चुकी थीं। जर्मनी माई का वास्तविक नाम शैलजा है और वह जर्मनी के एक प्रसिद्ध उद्योगपति की पुत्री रही है। जर्मनी माई तो उन्हें उनके गुरु ने नाम प्रदान किया है। जर्मनी माई के गुरु गंगोत्री के पास श्रीकांत पर्वत की एक गुफा में रहते हैं। अपने गुरु की उस गुफा की यात्रा करने का सौभाग्य जर्मनी बाई को अपनी लंबी साधना के दौरान केवल चार बार ही प्राप्त हो पाया है। जर्मनी माई से ही मुझे पता चला था कि उनके गुरु बिना आधुनिक शिक्षा लिए ही पाँच से अधिक भाषाओं में धारा प्रवाह बोल सकते हैं। उन्होंने जर्मन भाषा कभी नहीं सीखी और ना ही वह कभी जर्मनी गए, फिर भी वह जर्मन भाषा में बिना रुके बात कर सकते हैं। जर्मनी माई ने बताया कि मैं स्वयं भारत में रहकर हिंदी बोलना सीख गई हूँ, पर मेरे गुरु मेरे साथ हमेशा जर्मनी में ही बात करते हैं। जर्मनी माई से ही मुझे पता चला कि उनके गुरु सशरीर क्षण भर में कहीं भी पहुँच सकने और हवा में उड़ सकने में सक्षम हैं। उनके लिए दूरी का कोई बंधन नहीं है। ऋषिकेश में दीक्षा प्रदान करने के दिन भी वे मेरे पास अपनी गुप्त गुफा से वायु मार्ग द्वारा ही चलकर आए थे। उन्हें वायुगमन करते हुए भी मैंने अनेक बार देखा है। शायद वह ऐसा मुझे ईश्वर का विश्वास दिलाने के लिए ही करते रहे हों। जर्मनी माई से मुझे उनके गुरु के संबंध में एक और बात का भी पता चला। उनके गुरु के पास लकड़ी की एक ऐसी बेत है जिसकी मूठ का सहारा लेकर वे हवा में उड़कर कहीं भी जा सकते हैं और पल भर में कहीं भी पहुंच सकते हैं।
जर्मनी माई का कहना है कि एक बार मुझे मेरे गुरु ने बताया था कि लकड़ी की वह बेत उन्हें एक तिब्बती लामा से प्राप्त हुई थी। वह लामा भी प्रायः अपनी गुप्त गुफा को छोड़कर मेरे गुरु के पास अक्सर आया करते थे। स्वयं उनके गुरु का संबंध भी निरंतर अनेक तिब्बती लामाओं के साथ बना रहा है। जर्मनी माई ने मुझे बताया कि मुझे भी उनके माध्यम से अनेक तिब्बती लामाओं से मिलने और उनके साथ कुछ समय बिताने का अवसर प्राप्त होता रहा है। जर्मनी माई की तरह ही दो इतावली संन्यासी मुझे उरुगम नामक एक अन्य स्थान पर मिले थे। उन दिनों वे दोनों युवा अंग्रेज संन्यासी अपने गुरु विष्णु देवानंद जी के साथ उनकी पर्णकुटी में ठहरे हुए थे और कोई तंत्र साधना कर रहे थे। उरुगम नामक वह जगह हेलांग के पास स्थित है। उत्तराखंड में जो पंच केदार नामक यात्रा की जाती है, उरुगम उसका एक मुख्य पड़ाव है। ये स्थान जोशी मठ के दूसरे ओर लगभग 12 से 13 मील की दूरी पर स्थित है। वहाँ तक जाने के लिए एकमात्र सही रास्ता पैदल चलकर जाना ही है। उरुगम से कुछ मील आगे एक पर्णकुटी में विष्णु देवानंद नामक संत रहते हैं। उनके पास ही मुझे वह दोनों अंग्रेज संन्यासी मिले थे, जो पिछले कई वर्षों से रहकर तंत्र साधना का कोई अनुष्ठान संपन्न कर रहे थे। उन्होंने पश्चिम के स्वादिष्ट भोजन को त्याग कर संन्यासी के रूप में वहाँ के कंदमूल, फल और मक्की के आटे का प्रयोग करना शुरू कर दिया था। चाय तक बनाने के लिए भी वे दो विशेष प्रकार की जड़ी बूटियाँ ही इस्तेमाल में लाते थे। उन्हीं से मीठी स्वादिष्ट चाय बनकर तैयार हो जाती थी। उनकी उस चाय का स्वाद मैंने भी चखा है। विष्णु देवानंद जी के साथ उनके कुछ भारतीय शिष्य भी रहते हैं, पर वह अपना अधिकांश समय उरुगम गांव के पास बने हुए एक मंदिर में ही व्यतीत करते हैं। इसलिए उनके मुकाबले साधना के क्षेत्र में भी वह अंग्रेज संन्यासी काफ़ी आगे निकल चुके हैं। हिमाचल प्रदेश का एक छोटा सा शहर है धर्मशाला। यहीं पास में ही मकडोलगंज नामक स्थान है। निर्वासित तिब्बती सरकार की राजधानी भी यहीं है। यहीं पर तिब्बतियों के सबसे प्रभावशाली और प्रमुख धर्मगुरु चौदहवें दलाई लामा भी रहते हैं। मकडोलगंज और उसके आसपास के क्षेत्र में तिब्बती समुदाय ने आकर अनेक बस्तियां बसा ली हैं। ये सभी लोग 1960 के बाद तिब्बत से भागकर यहाँ आए थे।
और उन्होंने हिमाचल के इसी भूभाग को अपना नया बसेरा बनाया था। कुछ ही समय में हिमाचल प्रदेश का ये भाग तिब्बती संस्कृति से रंगता चला गया। अब तो यहाँ का पूरा परिदृश्य भारत से अधिक तिब्बतीय ही लगता है। यहाँ सभी जगह आपको भगवा भेषधारी तिब्बती लामा, गोल चेहरे और छोटी छोटी आँखों वाले तिब्बती नर नारी और तिब्बतियों के पूजा स्थल, मठ, बौद्ध विहार और उनके अध्ययन केंद्र ही अधिक दिखाई देते हैं। यहाँ पहुँचते ही ऐसा प्रतीत होने लगता है कि भारत की अपेक्षा तिब्बत में कहीं पहुँच गए हैं। यहाँ भी भारतीयों के मुकाबले पश्चिम लोग ही अधिक देखने को मिलते हैं। भारतीय तो यहाँ इक्का दुक्का ही नज़र आएगा। यहाँ तिब्बतीय धर्म, संस्कृति और उनके दर्शन का अध्ययन करने आए पश्चिम के जिज्ञासु सहज ही मिल जाएंगे। भारतीयों की जिज्ञासा इन तिब्बतियों के प्रति भी ना के बराबर ही है, पर पश्चिमी जगत से आए सैकड़ों जिज्ञासु और शोध करने आए लोग सहजता से यहाँ मिल जाते हैं। ऐसा इसलिए है कि पश्चिमी जगत में आज भी तिब्बत को रहस्य रोमांच, गुप्त और गूढ़ विद्याओं एवं चमत्कारिक शक्तियों से संपन्न लामाओं वाला देश ही माना जाता है। तिब्बत की इन गुप्त विद्याओं का अध्ययन करने और चमत्कारिक लामाओं से मिलने का लक्ष्य लेकर ही यहाँ पश्चिम जगत के लोग आते रहते हैं। हिमाचल प्रदेश के इस भाग में मुझे अनेक ऐसे पश्चिमी युवकों से मिलने का अवसर मिला है जो अनेक वर्षों से यहाँ रहकर तिब्बतीय दर्शन, योग और उनके चिकित्सा शास्त्र का अध्ययन कर रहे हैं। तिब्बत को लेकर पहले भी पश्चिम में अनेक पुस्तकें छपती रही हैं। इनमें तिब्बत की एक अमर आत्मा दाजुल खुल की आत्मा का उल्लेख होता रहा है। तिब्बती लामा की यह आत्मा बहुत ही प्रसिद्ध रही है। ऐसा कहा जाता है कि इस अमर आत्मा ने विभिन्न समयों पर अलग अलग लोगों के साथ संबंध स्थापित करके उनके द्वारा तिब्बती तंत्र और योग साधनाओं पर अनेक पुस्तकें लिखवाई हैं। रूस की मैडम ब्लावट्स्की द्वारा लिखित गई पुस्तक सीक्रेट डॉक्ट्राइन और कॉस्मिक फायर, लाइस वैली द्वारा लिखी गई सात किरणें सेवन रेंज पुस्तकों को भी इसी आत्मा के द्वारा लिखवाया गया माना जाता है। ये सभी पुस्तकें पश्चिमी जगत में बहुत ही लोकप्रिय रही हैं।
दोस्तों, अगर आप तिब्बत की अमर आत्मा लामा दाजुल खुल के बारे में और अधिक जानना चाहते हैं तो मेरा वीडियो हिमालय के अदृश्य योगी देख सकते हैं, जिस वीडियो में दाजुल खुल की आत्मा के बारे में विस्तार से चर्चा की गई है। लिंक आपके सामने है।